एटोमिक हैविट के चोथे नियम का भाग तीन किस तरह एक जवाब दे भागीदारी हर चीज को बदल सकती है। दुसरे विश्यूद में एक पाइलट के तोर पर काम करने के बाद रोजर फिर्सर ने हावर्ड लाइस्कूर में बढ़ाई की और 34 साल बाद चीद और संगर्स प्रवंधन की विशे सिगता में बिदाएं। उन्होंने हावर्ड नेगुसियेशन प्रोजेक्ट की अस्थापना की और कई देशों तथावीशों के नेताओं के साथ सांती समधानों, बंधक संकटों और कूट नितिक समझाओताओं पर काम किय लेकिन जब 1970 और 1980 के दसक में परमाडू यूद का खत्रा बढ़ गया था तब फीसर ने सायद अपना सबसे दिल्चस्प विचार विक्सित किया, जिस समय फीसर का ध्यान उन रणनीतियों को डिजान करने पर केंदिर था जो परमाडू यूद को रोक सकती थी, तब उन्हो इसा हजारों मिल दूर रहेंगे, मेरा सुझाओ काफी सरल था, उन्होंने 1981 में लिखा, छोटे से कैपसुल में परमाडू कोट को डाले और फिर एक सोय सेवक के दिल के ठीक बगल में उस कैपसुल का परत्यार उपड़ कर दे, राश्पती के साथ चलते हुए एक सोय सेवक मुझे खेद है, लेकिन दसीयों लाख लोगों को मर जाना चाहिए, उन्हें किसी और देखना होगा और महसूस करना होगा कि मृत क्या है, एक नियर्दोस इंसान की मृत क्या है, वाइट हाउस के कालीन परकून, इसे से वास्तिविक्ता से सामना होगा, जब मैंने पेंटा तन के चोथे नियम की हमारी चर्चा के दोरान, हमने अच्छी आधतों को तुरंथ स response जनक बनाने के महत्तों को कवर किया है, फीसर का सुझाओद चोथे नियम की वप्रित है, इसे तुरंथ स нес जनक बनाते, जिस तरह हमारे उस अनभाव को दोराने की अधिक संभाना होती है जब अंत संतोस जनक होता है उसी तरह हमारे उस पनभावों से बचने की अधिक संभावना होती है जब अंत दर्दनाक होता है दर्द परभावी सिचक होता है यदि कोई अस्फलता दर्दनाक होती है तो वह दिमाग में छप जाती है यदि अस्पलता अफिच्छा किर्थ दर्द रहीत होती है तो इसे नजर अंदाज कर दिया जाता है जितनी थतकालिक और अधिक बड़ी गलती होती है उतनी ही तेजी से आप उसे सीख लेंगे बुरी समिच्छा कि सेतावनी एक पलंबर को काम अच्छा करने के लिए बात करती है गरहागे कभी नहीं लोटने के संभावनाओं से कोई रेस्तरा अच्छा भोजन बनाने लगता है गलत रक्तावाहिक को काटने की कीमत एक सरजन के मानो सरीर रचना विज्ञानों में महारत हासिल करने और सवधानी प्रोब आप्रेशन करने के लिए बात करती है जब परिगाम गंभीर होते हैं तो लोग जल्दी सीखते हैं जितनी अधिक ततकाल दर्द होता है उस वेहवार के उतने ही कम संभावना होती है यदि आप बुरी आदतों को रोकना चाहते हैं और गैर से हदमन्द वेहवारों का खत्म करना चाहते हैं तो कारवाई में तोरित कीमत को जोड़ना उनके संभावनाओं को कम करने का संदार तरीका है हम बुरी आदतों को दोहराते हैं क्योंकि वे किसी तरह हमारे काम आती हैं और इससे उनका प्रित्याग करना कठीन हो जाता है इस संकट को दूर करने का सबसे अच्छा तरीका जो मुझे पता है वह है वेहवार से जूरी सजा की गती को बढ़ाना करवाई और प्रिग्रामों के बीच अंतर नहीं हो सकता जितनी जल्द कोई कारे तत्काल प्रिग्राम देता है वेहवार में बदलाव आने लगते हैं जब विलम से भरने पर अतरिक फीस ली जाती है तो उख भुकता अपने बिल समय पर देने लगते हैं जब इस्टुडेंट की ग्रेड को उनकी उपस्तिती से जोर देते हैं तो वे कलास में नजर आने लगते हैं थोड़ी से दर्द से बचने के लिए हम धेर सारी छलांग लगाते हैं जाहिर इसकी एक सीमा होती है यदि आप वेवार को बदलने के लिए सजा पर भरुसक करने जा रहे हैं तो सजा की थाकत उस वेवार की सापच सकती से मेल खानी चाहिए जिसे वस सही करने की कोशिस कर रही है उतपादक होने के लिए ताल मटोल की कीमत करवाई की कीमत से अधिक होनी चाहिए सौस्त दराने के लिए आलस की कीमत वेयाम की कीमत से अधिक होनी चाहिए एक रेस्तना में ध्रूम पार्म करने या री साइकल करने में और सफल रहने के लिए जुर्माना लगाया जाना करवाई के साथ परिगाम जोड़ देता है वेवार के वग तभी बदलता है जब सजा प्रयाप तरदनाग हो और सिड्धन से रागव हो समाने तोर पर जितना अधिक अस्तानी अमुत्र टोस और तदकाल प्रयाम होता है उतना ही उसके वेटिगत वहवार को परभावित करने की संभावना होती है अधिक वैस्विक, अमुत्र, अपस, असपस्ट और विलंबित प्रेडाम से विक्तिगत वहवार को प्रभावित करने की कमप संभावना होती है सुक्र है किसी भी वुरी आदत से कीमत को तदकाल जोडने का एक सीधा तरीका है आदत का अनुबंधन बनाएं सबसे पहले सीध वेल्ट का कानून 1 दिसमबर 1984 को निव यॉर्क में पारित किया गया उस समय मातर 14 फिसेदी लोग ये अमेरिका में सीध वेल्ट का प्रियोग करते थे लेकिन बाद में यह सब बदलता चला गया मातर 5 वर्सों में आदे देश में सीध वेल्ट का कानून बद गया आज 50 में से 49 राजियों में सीध वेल्ट पहनना कानूनी तोर पर लागू हो चुगा है या मातर कानून नहीं है सीध वेल्ट पहनने वाले लोगों की संख्या नाटकिये रूप से पतक चुगी है 2016 में 88 फिजदी लोग अमेरिका में कार में बैठते ही हर बार सीध वेल्ट पहन लेते थे सिर्फ 30 वर्स में आदतों में पूरी तरह से उलट के रो गया लाकों लोग सीध वेल्ट पहनने लगे कानून और नियम इस बात का उधारण है कि सरकार कैश समाजी कानूंदन बनाकर हमारी आदतों को बदल सकती है एक समाज के रूप में हम सामोविक रूप से कुछ नियमों का पारण करने पर सामत होते हैं और फिर उन्हें एक समों के रूप में लागू करते हैं जब भी कोई नया कानून वेहवार को प्रभावित करता है जैसे सीट बेल्ट कानून रेस्तरा के अंदर धूर्म पान पर परस्तिबंध नगाना अनिवारे रिसाइक्लिंग आदी तो यह हमारी आदतों को आकार देने वाले समाजिक अनुबंदन का एक उधारन है सबों एक निश्चित तरीके से कारे करने के लिए सामत होता है और यदि आप उसका पालन नहीं करते हैं तो आपको डंडिक किया जाता है जिस तरह सरकारे नागरी को जवाबते रखने के लिए कानून का उप्योग करती है उसी तरह आप भी खुद को जवाबते बनाने के लिए आदत का अनुबंद बना सकते हैं आदत का अनुबंद एक मोखी क्या लेकित समझा होता है जिससे आप एक विशेज आदत के लिए अपनी प्रतिबद्धा को व्यक्त करते हैं और उस सजा के प्रति भी प्रतिबद्धा को व्यक्त करते हैं जो आपके द्वारा पालन नहीं होने पर मिलेगी तब आप एक या दो लोगों को अपने जवाब देही भागिदारी के रूप में पाते हैं जो आपके साथ अनुबंध पर सहमत होते हैं नैस्विल टेनेसी के उदमी ब्रायन हैरिस पहले ऐसे वक्ती थे जिन मैंने इस रणनिती को अपनाते देखा था अपने बेटे के जन्म के तुरंत बाद हैरिस ने महसूस किया कि वे कुछ पांड वजन घटाना चाहते हैं उन्होंने सवें अपनी पत्नी और नीजी परसी छक के बीच आदत का अनुबंध किया इसका पहला वीबरण था 2017 के पहले क्वाटर के लिए ब्रायन का एक उद्देश से सही तरीके से फिर खाना शुरू करना है ताकि वह बहतर महसुच करें बहतर दिखें और 10% चर्बी घटाने के साथ 200 पांड वाला सरीर पाने वाले तिर्ग कालिक लच को प्राप्त करने में सच्छमों सकें उस गतन के नीचे हैरीस ने आदर्स परिडाम प्राप्त करने का एक रोड मेप तयार किया जैसे चरण पहला पहले क्वाटर में स्लो कॉर्ड डाइट का पालन किया जाएगा चरण दूसरा दूसरे क्वाटर में सकती से मैक्रो न्यूट्रियंट को ट्रेक या जाएगा चरण तीन तीसरे क्वाटर में अपने आहार और व्याम कारेकरम के वीवरण को फिर परभासित करके उसे बनाए रखा जाएगा अंत में उन्होंने दैनिक आदतों में से उस परतेक आदत को लिखा जो उन्हें उनके लख्ष तक ले जाएगी उधारण के लिए परतेक दिन सारे भोजन के बारे में लिखना और खुद का वजन लेना और फिर उन्होंने सजा को सुची बद किया यदि वे असपल हो गए तो यदि प्रायन इन दो बातों को नहीं करते हैं तो उन्हें मिखित परिणाम लागू होंगी उन्हें बाकी क्वाटर के लिए परतेक कारे दिवस और परतेक रविवार की सुवर ड्रेस अप होना होगा ड्रेस अप को जीन्स, टीसर्ट, उड्डी या सोट्स नहीं पहनने के रूप में प्रभासित किया गया यदि वे सुची के अनुसार भोजन लेने में चूग जाते हैं तो जुआय को अपने हिसाब से उप्योग करने के दिए 200 डॉलर भी देंगे रिष्ट के निचले भाग में हैरिस, उनकी पतनी और अनेक प्रसिचक सभी ने अनुबंद पर हस्ताचर किया इसके प्रती मेरी सुरुवातिक प्रक्रिया यह थी कि अनुबंद अत्याधिक अप्चारिक और अनावस्यक लग रहा था खास कर हस्ताचर लेकिन हैरिस ने मुझे अस्वस्त किया कि अनुबंद पर हस्ताचर करना गंभिरता का संकेत था उन्होंने कहा जब भी मैं इस हिस्से को छोड़ता हूँ तो मैं लगबग तुरंत सुस्त पढ़ना सुदू करता हूँ तीन महीने बाद पहले क्वाटर के अपने लच्छे को ट्राप्त करने पर हैरिस ने अपने लच्छे को अपग्रेट किया उसके प्रेडामों में भी बढ़तरी हुई यदि वे अपने कार्वो हाइडरिट और प्रोटीन के नच्छे से चूप जाते तो उन्होंने अपने परसी छक को 100 डॉलर का भुगतान करना पड़ता है अगर वे खुद का वजन लेने से चूप जाते तो उन्हें अपनी पस्तनी को 500 डॉलर देने पड़ते उसका वेचाहे जैसा इस्तमाल करती सायद सबसे दरदना की यह था कि यदि वे दौर लगाना भूल जाते तो उन्हें हर दिन काम के लिए ड्रेस अप होना पड़ता औ गया और आदत अनुबंद से हर दिन जो करना है वह पता चलता था है रिस का वजन घट गया खराब आदतों को असंतोस जरक बनाने का सबसे अच्छा विकल्प है उन्हें उसी च्छन पीरादायक बनाए आदत का अनुबंद बनाना सीधे तोर पर यही करना है अगर आप आ और दिन एक गीत की चुनावती रखती हैं जो उन दूनों को जवापते बने रहने में मदद करता है यह जानना है कि कोई देख रहा है एक सतिसाली प्रेड़क हो सकता है आपके ताल मडोल करने या हार मानने की कम संभावना होती है क्योंकि उसकी ततकाल कोई कीमत होती है य दूसरों से अपने वचनों को निभाने में भी अस्वल हो रहे हैं आप इस परिक्रिया को स्वचलित भी कर सकते हैं बोल्डर क्लोराडो की उदमी थॉमस फ्रेंक परते एक सुबह 5 बच के 55 मिनट पर उठते हैं और अगर वे नहीं उठते हैं तो उनके पास एक ट्विट स अचलित रूप से निधारित होता है जो कहता है चो बच के 10 हो चुके हैं और मैं नहीं उठा हूं क्यूंकि मैं आगसी हूं इसका जवाब देने पर पेपल से 5 डालर मिलेंगे या मानते हुए कि मेरा अलारम खराब नहीं हुआ है हम हमेसा दुनिया के समक्ष स्वाइं को सर किरेंगे प्राबद करने की दातों करते हैं अचमा करने के लिए अच्छे प्राप्त करना चाहते हैं हम अपने आद पास के लोगों की राय की परवा करते है क्यूंकि यह मदद करता है कि दूसरे हमें पसंद करें ठीक यही कारण है कि जवाबते भागीदार प्राप्त करना या आदत के अनुबंद पर हस्ताक्षर करना इतने अच्छे धंग से काम करता है